नमस्कार, DELICIOUS FOOD RECIPE में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे बेसन के पेड़े, जिसको बनाना एकदम आसान है। दस मिनट में हमारे बेसन के पेड़े बनके तैयार हो जाते हैं और इसको बनाना एकदम आसान और इसका सामान सारा घर पे आसानी से इजीली से मिल जाता है और ये हमारे झटपट बनके तैयार हो जाते हैं। तो इसके लिए यहाँ पर लेंगे हम एक कटोरी घी और एक कटोरी दूध और एक कटोरी चीनी। चीनी हम आधा कटोरी लेंगे और एक कटोरी बेसन लेंगे। और यहाँ पर मैंने एक कटोरी नारियल, सूखा नारियल का पाउडर लिया है। और अब लेंगे एक कढ़ाई जिसमें डालेंगे हम अपना घी। घी हमने अच्छी तरह से यहाँ पर मेल्ट कर लेना है। घी हमने यहाँ पर अच्छी तरह से मेल्ट कर लिया। अब डाल देंगे इसमें हम अपना बेसन। अब इसको हम भून, अपने बेसन को घी में भूनेंगे और बेसन एकदम घी अपना पूरा सोख लेता और हमें ऐसे लगा, लगेगा कि हमारा घी कम पड़ेगा, लेकिन हम इसी घी में अपना बेसन एकदम अच्छी तरह से भून लेंगे। जैसे जैसे बेसन भूनेगा वैसे वैसे घी को रिलीज़ करता जाएगा बेसन और हमारा बेसन पतला हो जाएगा। तो हमने और घी नहीं डालना, इसी घी में अपना बेसन भून लेंगे। देखो यहाँ पर बेसन पतला होने लगा है और हमारे बेसन ने घी छोड़ना शुरू कर दिया है। तो इसी तरह से हमने इसी घी में अपने बेसन को भून के हम तैयार कर लेंगे। यहाँ पर हमने बेसन को भून लिया और बेसन ने हमारे न हल्का सा कलर भी चेंज कर लिया है। देखो कितना बढ़िया बेसन भून के हमारा तैयार हुआ ना हमने ज़्यादा घी डाला और उसी घी से हमारे बेसन भून गया। देख कितना पतला बेसन हो गया हमारा। तो हमने इसी तरह से हमने बेसन को भून के हमने अच्छी तरह से तैयार कर लिया है। अब डाल देंगे जो हमने आधी कटोरी चीनी ली थी, उस चीनी को मैंने यहाँ पर मिक्सी में पीस लिया था। हम इसमें चीनी मिक्सी में पीस के डालेंगे। अगर बगैर पीसे डाल देंगे तो चीनी हमारी कम पिघलती है और चीनी के दाने रह जाते हैं, तो हमारे पेड़े अच्छे नहीं बनते। तो इसलिए यहाँ पर हम चीनी को पीस के इसमें डालेंगे। पी-, चीनी पीसने से हमारे पे-, पेड़े एकदम अच्छे बनते हैं। तो हम यहाँ पर चीनी पीस के इसमें डालेंगे। अब डाल देंगे हम अपना जो कोकोनट नारियल पाउडर लिया था वो डाल देंगे और साथ में डाल देंगे जो हमने दूध लिया था अपना वो डाल देंगे। दूध डालने के बाद इसको हमने लगातार चलाना है। दूध हमारा बेसन एकदम अच्छी तरह से सोख लेगा और एकदम इसको अच्छी तरह से डो की फॉर्म में आ-, लेके आना हमने इसको चलाते हुए। यहाँ पर फ्लेम को हमने मीडियम फ्लेम पे रखना है और इसको अच्छी तरह से चलाते हुए हम अपने पेड़े बनाएंगे। यहाँ पर एक बार तो ऐसे लग रहा है जैसे कि हमारा बेसन पतला होगा, लेकिन बेसन हमारा दूध पूरा सोख लेगा और अच्छी तरह से एक डो की फॉर्म में आ जाएगा।
हमने इसी तरह से इसको लगातार चलाते रहना है, हमने इसको यहाँ पर छोड़ना नहीं है बिल्कुल भी। अगर छोड़ देंगे तो हमारा बेसन नीचे चिपकने लगेगा, क्योंकि इसमें हमने ठंडा दूध डाला है, तो इसलिए हमने इसको लगातार चलाते रहना है। देखो कितना बढ़िया हमारा बेसन भून के तैयार होगा और कितना अच्छे से डो के फॉर्म में आ गया और हमारी कढ़ाई को भी इसने छोड़ दिया है। देखो कि अब बिल्कुल भी हमारी कढ़ाई का नहीं चिपक रहा। तो हमने इसी तरह से इसको लगातार चलाते हुए इसको अच्छी तरह से हमने भून के तैयार कर लेना है। और देखो कितने जल्दी से भून के तैयार तैयार हुआ हमारा बेसन। तो इसको ज़्यादा टाइम नहीं लगता इस मिठाई को बनने में, 10 से 15 मिनट भी नहीं लगती बनने में, 10 मिनट का ही टाइम लगता है मैक्सिमम, 15 मिनट का भी टाइम इसको बनाने में नहीं लगता। तो अब लेंगे हम हाथ पे लगाएंगे थोड़ा घी और इसको ऐसे थोड़ा हा देख लेंगे। अगर ऐसे लड्डू की शेप में आ जाता है अच्छी तरह और हमारे हाथ का भी बिल्कुल भी नहीं चिपकता, तो हमारा डो एकदम परफेक्ट बन के तैयार हुआ। तो हमारा डो इतना बढ़िया बन के तैयार हुआ। तो इसको हम 1-2 मिनट के लिए और थोड़ा हाथ चला लेंगे। अगर हल्का हा कच्चापन रहेगा तो हमारा पेड़ा जल्दी ख़राब हो जाएगा। और इसको अच्छी तरह से भुनेंगे तो 15 से 20 दिन के लिए इसको हम स्टोर करके भी अच्छे से रख सकते हैं, क्योंकि इसमें हमने दूध डाला है। दूध का कच्चापन हमने इसका दूर करना, अगर दूध अगर कच्चा रह जाएगा तो दूध के पेड़े हैं हमारे ख़राब हो जाएंगे। तो इसको हमने यहाँ पर अच्छी तरह से भून लिया। अब कर देंगे गैस को बंद और इसको हम निकाल लेंगे एक पतीले में। मैंने इसको यहाँ पर एक बाउल में निकाल लिया है इसको, और हमारा डो भी ठंडा हो गया है। और इसको हमने एकदम ठंडा नहीं करना, अगर एकदम ठंडे कर लेंगे तो हमारे पेड़े बनेंगे नहीं। तो इसको हमने हल्का गर्म रखते हुए इसको पेड़े बनाने के तैयार कर लेने हैं। जैसे जैसे हमारे हाथ को अच्छी तरह से सहन कर सके इसी गर्म को, हमने उसी हिसाब से इसको गर्म रखना है। इसको ज़्यादा गर्म भी नहीं करना, ज़्यादा गर्म रखेंगे तो हमारे को दिक्कत आएगी, हाथ जलने का डर रहेगा और अच्छे से हमारे पेड़े नहीं बनेंगे। तो हमने इसी तरह से हमने पेड़े बना के तैयार कर लेने हैं। देखो कितना बढ़िया पेड़ा बन के हमारा तैयार हुआ है। तो हमने इसी तरह से एक एक करके अपने पेड़े, सारे पेड़े बना के तैयार कर लेने। एक पेड़ा और हम ऐसे ही बनाएंगे। एक कटोरी बेसन में हमारे कम से कम 20-25 पेड़े बन के तैयार हो जाते हैं। जो कितने बढ़िया पेड़े बन के हमारे तैयार हुए। हम सारे पेड़े ऐसे ही एक एक करके सारे पेड़े हम ऐसे ही अपने पेड़े तैयार कर लेंगे। और यहाँ पर अब मैं लगा रही हूँ ऊपर से पिस्ता। अगर आपको जो भी ड्राई फ्रूट पसंद हो आप वो लगा सकते हो।
और कितनी जल्दी पेड़े बन के हमारे तैयार हुए हैं। और मुझे कमेंट में बताना मेरे बेसन के पेड़े आप लोगों को कैसे लगे। और मेरी वीडियो पसंद आया तो मुझे सपोर्ट करने के लिए मेरी वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.